नमस्कार मित्रों जैसी आराम, मित्रों आज का मेरा विशय है रुद्रा विशेक हाला कि मित्रों कर्म कांड मेरा विशय नहीं है और नाही ये मेरा कार्री है लेकिन आज किसी संजन ने मुझसे रुद्रा विशय के विशय में पूछा रुद्रा विशेक जो विशे है ये उपाई जियोतिश के लिए बहुत ज़रूरी है जोकि जियोतिश से जोड़ा हुआ विशे है इसलिए मैंने सोचा क्यों आज इस पर वीडियो बनाया जाए वित्रो भारती संस्क्रती में वेदों का बहुत महत्तो है आप सभी जानते हैं कि चार वेद हैं तो जो रुद्रास्ता ध्याई है वह यजुर वेद का अंग है वेदों के ही इसलोकों सूत्तों से पूजा यग्य अभिशेक आद किया जाता है वेद शिव के ही अंश है कहा भी गया है कि वेद है शिव है शिवो वेद है अर्थात वेद िही शिव हैं तता शिव ही वेद हैं शिव से ही सब है तता सब में शिव का वास है शिव, महादेव, रुद्र, नीलकंट, आदि सब ब्रह्म के परियाएवाची है रुद्र अर्थात रुद्र और रुद्र अर्थात जो दुखों को रश्ट करे वही रुद्र है सभी देवता रुद्गांश हैं और सब कुछ रुद्र से ही जन्मा है इसी रुद्र याने शिव की उपासना की जाती है अपने दुखों को दूर करने के लिए शिव के निर्गुण और सगुण दोनों रूपों की मानिता रही है इनकी आराधना से सुख, शान्ती, पुत्र, पौत्राद, धन, धान की संपन्रता, स्वास्ति और सद्गत की प्राप्ती होती है रुद्राव शेक की महिमा का वल्णन लगबक सभी धर्म गंतों में किया गया है तो मित्रों रुद्राव शेक से आशे है कि रुद्र अर्थात शिव का विशेक और ये शिव उपासना की अतिप्राचीन, प्रसलित और शुबफल देने वाली हमारी मनो कामना सिद्ध करने वाली पद्दती है शिव जी को रुद्राव शेक अतिप्रिय है और जैसा कि मैंने उपर कहा है कि सभी देवता रुद्राण्श है तो इसका अर्थ ये हुआ कि रुद्राव शेक करने से सभी देवताओं की पूजा स्विम संपन हो जाती है भगवान शिव रुद्राव शेक से शीक्र प्रसंद हो जाते हैं आप सभी जानते हैं कि रुद्राव शेक में लिंग रूप शिव का मुख्यता जल और दूद से अवशेक किया जाता है जल-धारा अत्वा दुग-दुधारा के साथ ही वैदिक मंतरों का उचारन किया जाता है गृत शहद तथा गन्ने के रस्से भी रुद्राव शेक किया जाता है और इसे करने से सभी परकार के कष्टों सभी परकार की समस्याओं का शमन हो जाता है मित्रव थोड़ी जियोतिष्ट की अगर बात करें तो ग्रहों की अशुविता से यदि आप परिशान हैं ग्रह दशा प्रत्कूल चल लए है मारकेश की दशा चल लए है कुछ आरिष्ट होने की आशंका है कुडली में मारक ग्रहों का प्रभाव बढ़ गया है तो महाम रतुंजय मंत्र पढ़ते हुए रुद्रा विशेख करें भक्ति और समल पर भाव से करें तो निश्चित ही माने की रोग वा कश्टों से मुक्ति मिलेगी इसके अलावा मित्रों एक बात है कि किसी कार्य की यदि आप शुरुवात कर रहे है तो रुद्रा विशेख करने से उस कार्य के मार्ग में आने वाली बाधाएं दूर हो जाती है और कार्य बड़ी आसानी से संपन हो जाता है रुद्रा विशेख से हमें रोग दुख मानसिक वशारिरिक समस्याओं से छुटकारा मिलता है जनम कुल्ली में चंद्रमा यदि पीरित हो तो छह रोग की संभाबना बढ़ जाती है साथ साथ चंद्रमा मन का भी स्वामी होता है मन का कारक होता है अथा मानसिक समस्याएं भी उत्पन हो सकती है तो ऐसे में क्या करें? तो ऐसे में मित्रों चंद्रमा को मजबूती प्रदान करना जरूरी हो जाता है और हम रुद्रा विशेक यदि करें तो इसमें लावब होता है रुद्रा विशेक करवाना लावब रद साबित होता है गंभीर तरह के रोगों को दूर करने के लिए भी या उसे बचाओ के लिए भी रुद्रा विशेक सबसे अच्छा उपाए है घरेलू समस्याएं अगर बढ़ती चली जा रही हो वाद विवाद टकरावाद की इस्थिती रोजाना होने लगे घर में अशान्ती का वातावरन रहने लगे तो फिर रुद्रा विशेक से लाब मिलता है यदि आप मुकदमे बाजी यादी में उलजे हो धन की किल्यत रहती हो किसी नशे के शिकार हो घर में किसी सदस्य को स्वास्त समंदी समस्याएं हो अकाल मिलत्यू तथा दुरगटना आदिसे बचाओ के लिए भी रुद्रा विशेक कराना या करना अचू कुपाय होता है तो मित्रों मैं इसी के साथ अपनी वानी को अब विराम दूँगा आगे फिर कभी रुद्रा विशेक पर चर्चा होगी तो तब तक जैसी आराम नमस्का